वीडियो में हम बात करने वाले हैं vikas ecotech लिमिटेड के बारे में, जो कि एक प्लास्टिक सेक्टर की कंपनी है। तो यहाँ पर हम बताएंगे दोस्तों इस शेयर में कि अभी हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि इस शेयर में रिटर्न देने के बाद काफ़ी अच्छी गिरावट देखने को मिल चुकी है। जिन लोगों ने हाइपर बाय किया था वो लोग फंसे हुए हैं। सो हम वीडियो के अंत में बताएंगे कि आपको क्या करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए, क्या रीज़न है उसका, क्या शेयर बाउंस बैक मारेगा। सो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। सो अगर फर्स्ट टाइम आप मेरे चैनल पर आए हुए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। सो let's begin दोस्तों। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Vikas Ecotech is an emerging player in the global arena engaged in the business of high end specialty chemicals. It is an integrated multi specialty product solution company producing a wide variety of superior quality eco friendly additive and rubber plastic compounds. Actually में ये कंपनी जो है प्लास्टिक से संबंधित बहुत सारे कंपाउंड्स पीवीसी, पीवीआर, टीपीआर ऐसे प्रोडक्ट्स की बनाती है। ये रबर से रबर रबर के भी कंपाउंड्स बनाती है और प्लास्टिक रबर भी एक प्लास्टिक होती है दोस्तों, और रबर की भी कई प्लास्टिक की भी कई वैरायटी होती है जिनमें से रबर प्लास्टिक और भी बहुत सारे केमिकल्स का ये काम करती है और स्पेशलिटी प्रोडक्ट बनाती है। मैंने इसमें अंदर इसकी वेबसाइट पर पढ़ा था, पीवीसी भी बनाती है। पीवीसी के शूज़ आजकल बहुत सारे चल रहे हैं दोस्तों। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां, बड़ी बड़ी कंपनियां पीवीसी के शूज़ का यूज़ करते ही हैं, जो कि बहुत ही डेली बेसिस पर यूज़ करने वाला उनके लिए प्रोडक्ट है और बहुत ही महंगा प्रोडक्ट है। तो कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, एक तरह की केमिकल सेक्टर आप कह सकते हो, उसकी सेक्टर की कंपनी है ये। मार्केट कैप इसका तीन सौ अट्ठावन करोड़ का है, बहुत ही छोटा सा शेयर है दोस्तों, पेनी शेयर है। करंट प्राइस इसकी तीन रुपये पचहत्तर पैसे है और आर ओ सी सात परसेंट का है, आर ओ ई भी zero point seven eight percent का है। दोस्तों एवरेज के तौर पे हम कहें तो तब भी ठीक नहीं है, आर ओ सी और आर ओ इसका अभी बहुत ही कम है। रिजर्व की बात करते हैं तो एक सौ चौंतीस करोड़ का रिजर्व है कंपनी के पास और डेट है कंपनी के पास नब्बे करोड़ का। तो कंपनी लगभग डेट फ्री है। कंपनी के पास लाइबिलिटी कम है, एक सौ तेरह करोड़ की, एसेट ज़्यादा है दो सौ सतहत्तर करोड़ के, जो कि अच्छी बात है, यही होना चाहिए। और कंपनी के पास अगर हम एफ आई की बात करते हैं तो one point zero eight percent की एफ आई वालों की भी होल्डिंग है और प्रमोटर्स की होल्डिंग बात करते हैं nine point two eight percent की होल्डिंग है। तो जैसा कि हमें ज़्यादातर पेनी शेयर में देखने को मिलता है कि प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत कम होती है, उसी तरह इसमें भी है। इस तरीके से ये शेयर जो है अपने आप में एक रिस्की स्टॉक बन जाता है। वैसे कंपनी लगभग डेट फ्री है और कंपनी का जो सेक्टर है वो प्लास्टिक प्रोडक्ट बनाती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों इसके क्वार्टरली रिजल्ट भी आ चुका है इसका जून का। तो यहाँ पर आप देखोगे कंपनी की शेयर्स में क्या ग्रोथ है, पचास करोड़ से कंपनी की शेयर्स अट्ठासी करोड़ से ज़्यादा पहुँच चुकी है। मार्च क्वार्टर में इसकी सेल्स जो है दोस्तों पचहत्तर करोड़ थी। इसकी सेल्स में कंटिन्यूसली ग्रोथ देखने को मिल रही है दो हज़ार बीस के बाद, क्योंकि दो हज़ार बीस में इसमें कम सेल्स हुई थी, क्योंकि आपको पता ही है दो हज़ार बीस में कोविड था। उसके बाद से कंटिन्यूसली इसकी ग्रोथ में सेल्स में ग्रोथ हो रही है। यहाँ पर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा एक सौ नब्बे परसेंट की सेल्स ग्रोथ हुई है इस क्वार्टर में, सॉरी तीन सौ नब्बे परसेंट की इसकी सेल्स हुई है। यहाँ पर आप देखोगे पहले एक सौ छब्बीस परसेंट की सेल्स हुई थी इस बार ग्रोथ जो हुई है तीन सौ नब्बे परसेंट पर पहुँच गई, लगभग चार सौ परसेंट पर इसकी सेल्स ग्रोथ पहुँच गई है, ठीक है। और नेट प्रॉफिट भी आप देखोगे कंपनी का तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सात करोड़ से कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है वन पॉइंट फोर करोड़ पर पहुँच गया है। तो पहले इसकी सेल्स बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, ठीक है। और उसके अलावा भी कंपनी में ये बात डिपेंड करती है कि कंपनी का एक्सपेंस कितना हो गया। कंपनी का हम देखते हैं सितंबर दो हज़ार उन्नीस में पचास करोड़ से ज़्यादा की सेल्स हुई थी और एक्सपेंस हुआ था पैंतालीस करोड़ का, ठीक है। और इस तरीके से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है काफ़ी हो, काफ़ी ज़्यादा हुआ था, क्योंकि कंपनी का एक्सपेंस बहुत कम हुआ था। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इसके एक्सपेंस की, तो कंपनी की सेल्स हुई है दोस्तों यहाँ पे तिहत्तर करोड़ की और एक्सपेंस हो गया बहुत ज़्यादा, सॉरी सेल्स हुई है दोस्तों अट्ठासी करोड़ की और एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हो गया है, जो कि आप देखोगे यहाँ पे सेल्स हुई है इसकी, सॉरी एक बार ये गलत प्रेस हो गया मेरे से, देखो हम वापस आ गए यहाँ पे। तो ये आप, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाह रहा था, सेल्स कितनी हुई है इसकी अट्ठासी पॉइंट सिक्स नाइन करोड़ की और एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हो गया चौरासी पॉइंट जीरो सेवन करोड़। तो ये बात भी डिपेंड करती है, कई बार सेल्स अच्छी होती है लेकिन एक्सपेंस ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए नेट प्रॉफिट कम हो पाता है, ठीक है। तो ये मत बोलना कि इससे अच्छा तो पिछली बार नेट प्रॉफिट अच्छा था, मतलब शुरू में 2019 में कहाँ का ये शुरू में आ, ये है आपका 2019 सितंबर का, ठीक है, नेट प्रॉफिट। आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूँ, ये वाला जो नेट प्रॉफिट है और ये वाला जो नेट प्रॉफिट है ये कम कैसे है, इसके बीच में यही रीज़न है कि कंपनी का कई बार एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम देखेंगे, लेकिन इसमें एक चीज़ और है, इस क्वार्टर में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग घटाई है। यहाँ पर आप देखोगे बत्तीस परसेंट की होल्डिंग हुआ करती थी और आज nine point two nine percent की होल्डिंग रह गई है। मार्च क्वार्टर में से भी इन्होंने अपनी होल्डिंग घटा दी है और एफ I वालों ने अपनी होल्डिंग घटा दी है, पब्लिक के पास ज़्यादा माल है। इस तरीके से ये बहुत ही रिस्की स्टॉक बन जाता है दोस्तों। वैसे तो पैनी स्टॉक बहुत ज़्यादा रिस्की होते हैं, लेकिन अगर फंडामेंटली मजबूत स्टॉक मिल जाए तो बहुत अच्छी बात होती है। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना रहा है शेयर। मैंने मैक्सिमम चार्ट ओपन किया है तो कंपनी ने काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न भी निकाल कर दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे उसके बाद गिरावट हुई थी 2018 में, फिर उसके बाद बीस उन्नीस तक भी गिरावट थी, रिकवर थोड़ा सा हुआ था 2019 में, फिर 2020 में और ज़्यादा गिरावट हो गई यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद कंपनी ने बाउंस बैक मारने की कोशिश की है, फिर गिरावट हो गई है। तो यहाँ पर मैं सिक्स मंथ का चार्ट ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि कंपनी जो है सपोर्टिंग लेवल बना रही है, अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है शेयर। आप इसको इस जगह पर बाय करके होल्ड कर सकते हो। जो लोग पहले से यहाँ पर कहीं पे बाय किया था उनको शायद सैंतीस चालीस परसेंट का लॉस हो रहा होगा, तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, कंपनी बाउंस बैक मारेगी, आप इसको होल्ड करके चल सकते हैं। और जो लोग यहाँ बाय करने की करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा और वेट कर सकते हैं, क्योंकि प्रमोटर्स ने होल्डिंग बेची है तो थोड़ी सी और गिरावट देखने को मिल सकती है। उसके बाद आप फ्रेश एंट्री ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे बहुत ही रिस्की स्टॉक है, ज़्यादा पैसा मत लगाना। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, पैनी शेयरों में कभी भी आप लंबे समय के लिए होल्ड करने की बहुत कम सोचा करो, बस पैसा एक दो गुना तीन चार गुना जो भी हो जाए उसके बाद निकल जाओ और उसके बाद उसको अच्छे शेयरों में लगा दो, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि किसके पास कितने शेयर हैं और किस प्राइस पर हैं। तो thank you watching दोस्तों एंड सब्सक्राइब now.